Hello students, how are you? Good? Okay, let us start about next topic. Name of topic is theory of production. What is the meaning of production? कुछ भी बनाना, उत्पादन करना, क्या कहते हैं उसको? आप production कहते हो. आप की factory है और आप एक दिन में 10,000 cold drink बनाते हो. तो cold drink बनाना क्या है? production. ठीक है? जो भी जो जो बनाते हो, बनाने का नाम क्या होता है? production होता है. इसको आप लाइन से समझते हैं clearly. production is purely a technical relationship with collect factor, input and output. आप की कोई factory है, जब भी आप कुछ बनाते हो, तो क्या चाहिए? input चाहिए? what is the meaning of input? आप को चाहिए land, labor and capital. क्या है यह सारे? input है. और क्या निकलता है इससे? आप बनाते हो cold drink. coding क्या है? output और land, labor, capital क्या है आपका? input. input को यूज़ करके जो भी output निकलता है, उसका relationship क्या show करता है? production को show करता है कि आपने कितना production किया है. clear? कुछी बनाने के लिए आपको चाहिए input और क्या निकलेगा वहाँ से? output. clear? अब हम देखते हैं कि Y. ठीक है? Y क्या है आपका? function किसका है? Y for production is function of L, labor, K, capital, S for land. first is labor, L for labor, and K for capital, and S for land. ठीक है? आपको चाहिए बनाने के लिए कुछ भी, सबसे पहले आपकी कोई company खोल लिए तो क्या चाहिए आपको? आपको चाहिए land, फिर capital, किस लिए मशीने बनाने के लिए? फिर चाहिए आपको land, land, labor, और capital ये तीनों चीज़े आपको चाहिए. अब हम आते हैं, आपकी, आप production करते कैसे हो? आपके पर हम assume कर लेते हैं कि 10 एकर land है, उसके पर क्या कर रहे हो? आप labor को लगाते जा रहे हो, और आपका production कितना होगा? ये हम यहाँ समझते हैं. सबसे पहले हम ने ले ली, land is fixed. 10 एकर land आपकी क्या है? फिक्स रहे ही, आप इस land को न तो बढ़ा रहे हो और ना ही बढ़ा रहे हो. ठीक है? ये क्या है आपकी? फिक्स लेंड पे आपने company को खोल दिया. अब आप क्या करोगे? पहला labor काम पे रखोगे, वो कितनी चीज़ बनाता है? 20. तो टोटल production is 20. सेकंड लेबर का अपने काम पे रखा, दोनों ने मिलके कितनी बनाई? 50. थार्ड लेबर काम पे रखा, कितनी चीज़ बनी? 90. फूर लेबर काम पे रखा, कितनी चीज़ बनी? 120. ये क्या है? लेबर को आप काम देते जा रहे हो. ये क्या है? जैसे जैसे लेबर को काम दोगे, उसने कुछ काम करेगा, तो वो क्या है आपका? टोटल production. किक है? पहले हम सर्फ इतने ये टेबल का यहाँ पर डायरफ बनाएंगे. आपने क्या किया? किसका relationship है इस दोनों में? एक तरफ production है और एक तरफ labor है. एक तरफ आपने ले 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 लेना है और ओ वाइपर कहले लेना है आपने जो प्रोडेक्ट आपका बन रहा है. आप कोल्डरिंग के फेक्टरी है, पैन की फेक्टरी है, बुक्स की फेक्टरी है, जो चीज़ आप बना रहे हो, वो कह रहे है आपका production हो ठीक है? अब हम पहले जो डाग्राम बनाते थे इससे पहले यहां हम नमबर लिखते दे और यहां भी हम नमबर लिखते दे, demand काव, supply काव, लेकिन अब हम बहुत साए डाग्राम बना चुके हैं, तो अब हम नमबर लिखता है, बंद कर रहे हैं, कैसा बना रहे है? सिंपल डाग्राम बना रहे हैं, जो इसकी shape हमें बता र T हो गई है, इसका मतलब पहले increase हुई, फिर constant हुई और फिर diminishing होना start हो गई है, तीन stages में आ गई है, हमने पी इपने डाग्राम बनाना है, फॉस्ट इस इंक्रीजिंग, सेकेंड इस constant and third is diminishing, कैसा हमने नमबर लिखने हैं, नमबर लिखने हैं, हमने simple freehand से डाग्राम बनाना है अब, आप start करोगी डाग्राम यहां से, यह आपका total production बढ़ रहा है, यहां पर आपको constant हो गया और यह आपका diminishing हो गया, this is your first stage, this is your second stage, ठीक है, and this is your third stage, कि यह हो रहा है पहले graftus seconds इंट स्टेजु ग counselors तर्ट स्टेज में क्या हो रहा है अब हम आयंगे आपका average بنदशन पर अब यह इक ि्धिंड़ राप्ष्ञुन क्या होता है जैसे प्ने मायंकbet कि average निकालते हो, total marks होते हैं, और कितने subject होते हैं, क्या निकालते हैं, तो average, वैसे ही यह निकलता है, average production, कैसे निकालोगे, total production को number of labor से divide कर दोगे, ठीक है, average production equal है, total production divided by number of L, labor आपके हो जाएंगे, तो this is your average production, कैसे निकालोगे, 20 divided by 1, 20, 50 divided by 2, 25, 19, 90 divided by 3, 30, average का निकालने का फोला समझ में आ गया होगा, हम क्या कर रहे हैं, total को number of labor से divide करते जा रही हैं, तो आपके क्या निकल रही है, average production, ठीक है, अब हम बनाएंगे, पहले average production का diagram, सेम आपने लेना है, यहाँ पर production, और यहाँ आपने लेना है, number of labor, clear, अब फेसे हैं मैं कहा रही हूँ कि यहाँ ना आपने number लिखने हैं, ना ही number हमने, यहाँ लिखने हैं, क्या देना हैं, सरफ shape, पहले क्या हो रहा है, increase हो रहा है, और फ यहाँ हो गया, ऐसे यहाँ simple बनाओंगे, फ्री हैंट चाडाग्राम, पहले आपका average production इंपीज होना चुरू हुआ, एक highest stage पर यहाँ 30 हो गया, फिर क्या हो गया यह, diminishing हो गया है, this is your average production का, clear, अब हम आएंगे marginal, marginal क्या होता है, marginal होता है, जब एक labor ने कितनी चीज़े बनाई, 20, तो जब अगला labor हमने काम पे रखा, तो अगले labor ने कितना बनाया, दोनों ने मिलकर नहीं, सरफ अगले labor ने क्या बनाया, वो क्या होता है, marginal production, एक ने बनाया, 20, दो ने बनाया, 50, अगर मैं कहूं, सर्द दूसरा labor जो काम पे रखा था, उसने कितना बनाया, तो कैसा निकालोगे, टोटल 50 में से, अगर मैं 20 को माइनस कर दोंगी, तो उसने किती चीज़े बनाई, 30, एक labor आकी, 20 गोल्डरिंग बना रहा था, दो ने, दो आ गए, तो 50 बन गई, मैंने सरफ पूछा कि, दूसरे labor ने कितना बनाया, वो क्या होता है, marginal, कितना बनाया, 30, ठीक है, अब जसे यह, marginal production, अब तीसरे labor ने कितना बनाया, कैसे निकालोगे, 90 में से 50 को माइनस कर दो, कितना ओ जाएगा, 40, marginal production of third labor, अब marginal production of fourth labor क्या होगा, fourth ने कितना है मनाया, 120 में से आप, 90 को माइनस कर दोगे, तो क्या निकल आपका ये marginal production निकल जाएगा, हाँ आप ऐसे ही करोगे, इस में से इसको माइनस कर दोगे, 150 में से 150 को माइनस कर दोगे, कितना आएगा, 0, 140 में से 150 को माइनस कर दोगे, कितना आएगा, minus 10, this is your marginal production, इसका भी हम 3 हैं से डागरम बनाएंगे, देखो क्या हो रहा है, सब छे पहले 20 था, 30, 40, पहले क्या हुआ, increase हो गया, highest stage पर पहुँच गया, और फिर क्या हो गया, diminution होना, start हो गया, और बात में क्या हो गया, 0 भी हो गया, फिर क्या हो गया, negative में चला गया, ठीक है, तो क्या हुआ ये, सबसे पहले start हुआ, स्वेर वाइग अलग से बनाना चाहो, अलग दो ले नहीं है, आपने, सबसे पहले, आपका ये, increase हुआ, decrease हुआ, ये, increase हो गया, margin production, highest पर पहुँच गया, और फिर खाहा गया, नीचे आते है, आते हाँ, पहुच गया, 0 पे, 0 मतलब इस लाइन के, इस लाइन को इसने, टच कर दिया, 0 का मतलब क्या है, कि ये, लाइन न production की लाइन, O, X के जब नीचे पहुच जाए, तो वो क्या होता है, आपका, इंडेक्टेव में चीज चले जाती है, तो आपका, marginal production, and this is your average production, ठीक है, यहाँ आपर, theory of production, clear हो जाता है, आगे हम पढ़ेंगे, return to scale, return to factor, वो हमारे next वीडियो में होगा, ओके, thank students,